हेलो एवरीवन, आज हम बात करने वाले हैं red rice के बारे में। Red rice एक होल ग्रेन है जिसकी बाहर की जो लेयर है वो इसी में इंटैक्ट होती है, जिसकी वजह से इसमें ज़्यादा फाइबर, विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं। चलिए देखते हैं इसके और क्या-क्या बेनिफिट्स हैं। इसमें ज़्यादा फाइबर होने की वजह से यह आपके डाइजेशन के प्रोसेस को काफ़ी स्ट्रॉन्ग बनाता है। इसमें मैग्नीशियम और कैल्शियम पाया जाता है, जिसकी वजह से यह आपकी बोन्स की हेल्थ के लिए भी काफ़ी अच्छा है। अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं तो ये आपको बहुत हेल्प करेगा। इसमें मैग्नीशियम और फॉस्फोरस है जो आपके बॉडी फैट को कंट्रोल करता है। ऑल्सो इसमें फाइबर इतना है कि अगर आप इसे खाते हो तो ये आपको काफ़ी देर तक फुल रखता है। Red rice हमारे फिटिक एसिड और ज़रूरी पॉलीफेनॉल से रिच होता है। ये एक कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट है जो आपके ब्लड शुगर्स को कंट्रोल करती है। ये राइस भरपूर है एंटीऑक्सीडेंट्स में, जिसकी वजह से आपकी हेल्थ अच्छी रहती है और आपकी स्किन हेल्थ के लिए भी ये काफ़ी अच्छा है। इसमें जो ऑयल प्रेजेंट है वो LDL cholesterol को कम करने में आपकी काफ़ी हेल्प करता है। एंड यस, क्योंकि ये एक अनपॉलिश्ड और कम प्रोसेस की हुई फॉर्म है राइस की, ये नॉर्मल White rice से बहुत ज़्यादा बेटर है न्यूट्रिशन के मामले में। चलिए तो देखते हैं हम इसे कैसे पकाते हैं। हमने यहाँ पे लिया है एक कटोरी Red rice. अब एक बर्तन में इसे डाल के 3 से 4 बार हम इसे अच्छे से धो लेंगे। धोने के बाद इसे ट्रांसफ़र कर लीजिए प्रेशर कुकर में। अब यहाँ एक कटोरी चावल के लिए मैंने ऐड किए हैं 2 कटोरी पानी के। यहाँ पे ऐड किया है मैंने 1 चम्मच घी, आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ मीडियम आंच पे इसे 15 से 20 मिनट पकने के लिए रखा है। और ये रहे हमारे Red rice खाने के लिए बिल्कुल रेडी। इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर ही करिए।